हमाईरा की बिगड़ती हालत को देख कर लवली को होगा पस्तावा और लवली फूट फूट करोएगी जिहां लवली को एक खबर मिले वाली है जो कि सिकंदर द्वारा ही होने वाली है और लवली को नहीं होगा अपने आप पर ही यकीन सिकंदर की इस खबर को सुनकर जिया सिकंदर घबराता हुआ आएगा लवली के पास और पूछेगा कि हमारी बेटी अमाईरा को क्या हो गया है उसकी हालत दिन पर दिन और पर जाला खराब होती जा रही है और उसके गले में जलन हो रही है और ना ही वो उट पा रही है और ना ही कुछ बोल पा रही है तो क्या हुआ है हमारी बेटी को क्या तुम अच्छे से खयाल नहीं रख रही है या फिर कोई नहीं है अमाईरा का खयाल रखने का अगर ऐसा है तो मैं खुद अपनी बेटी का खयाल रखूँगा तो मेरी बेटी अमाईरा से दूर हो जहां सिकंदर चला जाएगा और ये बाते सुनकर लवली को बहुत बड़ा जटका लगने वाला है क्योंकि जो भी चीज़े लवली सुनेगी सिकंदर के द्वारा ये सब उस दवाई का साइड एफेक्ट है जी हाँ ये वो दवाई है जो दवाई लवली ने अमायरा को दी थी और इसी दवाई के साइड एफेक्ट दिखेंगे अमायरा के शरीर में जिसके बाद लवली को होगा पस्तावा और वहीं कबरों के मुदाविक इस तरह की खबरें आ रही है कि लवली अपनी वीटी अमायरा की सिंदगी को बचाने के लिए सिकंदर से भीक मांगेगी और कहती भी नज़राएगी कि ये सब मेरी बजासी हुआ है वह इतनी पागल हो गई थी तुम्हें कुलफी से दूर करने के लिए कि मुझे कुछ भी नहीं दिखाए दिया और ये सब मैंने कर दिया तो किस तरह सिकंदर सुधारेगा लवली की इस बड़ी गलती को और क्या बच पाए की अमायरा की जिंदगी तो आगे की अपडेट जानने के लिए बने रही हमारा साथ और साथी सा सब्सक्राइब कर लीजिए हमारा चानल 24x7 ओनलाई नियूस में रूम की रपोर्ट